नमस्कार, आदाब। NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना के बारे में और इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं जन स्वास्थ्य अभियान से जुड़े डॉक्टर अमितसेन गुप्ता। हमारे शो में आपका बहुत बहुत स्वागत। तो पहला सवाल तो इस यही कि इस परियोजना का दरअसल हाल ही में नाम बदला गया है, जिससे जो इसका एक्रोनिम है उसमें जो रूलिंग पार्टी है मौजूदा BJP, उसका नाम एकदम साफ-साफ आ गया है। तो इस बारे में आप थोड़ा सा बताएं।
नहीं, ये देखिए, ये दर्शाता है किस तरह से आजकल जो सरकारी योजनाएं हैं उसमें ध्यान वहाँ जाता है कि किस तरह से एक पार्टी विशेष उसको भुना के कोई फ़ायदा अपने लिए ला सके, ना कि उस परियोजना से लोगों को फ़ायदा हो।
जी।
और ये तो जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं सरोगेट एडवर्टाइजिंग, है ना, जैसे शराब की जो कंपनियां हैं वो पानी का बोतल बेचते हैं अपने नाम को सामने लाने के लिए, सिगरेट की कंपनियां इस तरह से करती हैं। अब ये पॉलिटिकल पार्टीज़ भी करने लगी है। तो ये नाम पहले था प्रधानमंत्री जन औषधि योजना, अब दिक्कत आ गई, इससे भाजपा का नाम तो आ नहीं रहा कहीं पे, तो फिर उसको बदला गया प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना। तो योजना को परियोजना बनाया गया ताकि भाजपा का प आ जाए और इसको भारतीय नाम जोड़ दिया। हिंदुस्तान में अगर चल रहा है तो भारतीय ही होगा ना, वो चीनी तो कार्यक्रम हो नहीं सकता। तो ये सरासर एक कोशिश है इस पर नहीं कि योजना लोगों तक पहुंचे, लेकिन इस पर कि किस तरह से इस भाजपा का नाम अलग-अलग जगह पे जाए। तो और ये सिर्फ नाम बदलने की बात नहीं है, हर दवाई का लेबल जो है इस योजना के तहत जो दवाइयाँ बेची जा रही हैं, हर लेबल पे ये नाम लिखा हुआ है और उसमें सिर्फ ये नाम नहीं लिखा हुआ है, भाजपा ये तीन शब्द जो है उसको बोल्ड में किया गया है ताकि साफ-साफ लोगों को समझ में आए कि ये भाजपा की बात हो रही है। और वो जो रंग हैं, जो कलर्स हैं, वो भी भाजपा के कलर्स हैं, यानी कि एक भाजपा का लगभग एक सीधा-सीधा सिर्फ लगता है कि ये योजना बनाई इसलिए गई है कि भाजपा की एडवर्टाइजमेंट किया जाए।
ये तो इस परियोजना का जो ये नाम जो करण किया गया है नया, उसकी बात हो गई, लेकिन इस योजना के बारे में थोड़ा बताएं कि ये किसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए और इसके पीछे मकसद क्या?
ये योजना बहुत पुरानी योजना है। यूपीए के समय मेरे ख्याल से लगभग 10 साल पहले 2008 में आ, शुरुआत हुई थी इसकी। कमोबेश वो बहुत ज़्यादा ये चल नहीं पाया और या सरकार ने नहीं चलाया उस समय भी, और ये ठप सा पड़ गया था। और 2015 से फिर से जो आज की सरकार है उन्होंने इसको थोड़ा मजबूत करने की बात की है। कुछ लोगों तक पहुँचा है ये, लेकिन यह भी देखें कि हिंदुस्तान में लगभग छः लाख केमिस्ट के दुकानें हैं और सरकारी आंकड़े खुद बताती हैं कि तीन हज़ार इस तरह की दुकानें जो आप कह सकते हैं कि दवाइयों के फेयर प्राइस शॉप्स हैं, यानी कि कि वाजिब दाम में दवाएँ जेनरिक नाम से बेची जाती है इन दुकानों में। तो तीन हज़ार दुकानें हैं, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट। तो बाकी लोग तो वही अधिक दाम के दवाइयाँ ही खरीद रहे हैं। और यही सरकार उन कार्यक्रम पर जो दवाओं के दाम पर प्रतिबंध लगाती है, उस कार्यक्रम को डाइल्यूट करती जा रही है। नीति आयोग ने कहा कि इसको तो बंद ही कर देना चाहिए, दवाइयों पर प्रतिबंध हो, दामों पर प्रतिबंध होना ही नहीं चाहिए, सिर्फ मार्केट तय करेगी। तो एक तरह से ये आप ये कह सकते हैं कि एक तरह से ये दिखावा बन जाता है। फिर सिर्फ 0.5 परसेंट दुकानों में आप वाजिब दाम पे दवाइयाँ बेच रहे हैं, लेकिन बाकी जो दुकानों में आप खुद कह रहे हैं कि इन दुकानों से पाँच गुना, दस गुना, बीस गुना दाम पे बिक रहा है, उस पर क्यों नहीं प्रतिबंध लगाते? उस पर लगातार मांग रही है कि ये मजबूत किया जाए प्राइस कंट्रोल दवाइयों पर, वो नहीं कर रही है, वो डाइल्यूट करने की बात की जा रही है। तो ये समस्या है।
तो एक चीज़ इसमें ये भी देखने वाली है कि इस तरीके की परियोजना की ज़रूरत क्यों पड़ रही है हमारे देश में, जबकि जो दवाइयाँ हैं और ख़ासतौर से इस परियोजना में जो दवाइयाँ हैं वो जेनेरिक ड्रग्स जो मुहैया कराने की बात है, वो सरकारी अस्पतालों में फ्री में मिलने चाहिए, जो कि हमेशा उनकी कमी होती है, हमेशा लोग लाइन में खड़े होते हैं, उनको मिलते नहीं हैं। तो उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ कि सरकार कितना सरकारी अस्पतालों पर आ, मतलब ख़ासतौर से सिर्फ इस एक मुद्दे पर कि वहाँ ड्रग्स कैसे मिलते हैं।
ये देखिए, आप अगर ये दुकानें कहाँ खुली हैं आप देखेंगे इस स्कीम के तहत, तो ये अधिकतर दुकानें या बहुत सारी दुकानें जो हैं वो सरकारी जो अस्पताल हैं या सरकार सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था है उसके इर्द गिर्द खुली हैं। इसका मतलब ये है कि लोगों को सरकारी अस्पतालों में निःशुल्क दवाएँ नहीं मिल रही हैं जो मिलनी चाहिए, और निःशुल्क दवाएँ नहीं मिल रही इसीलिए अब दुकान में जाके ख़रीद रहे हैं। तो ये तो इससे भी जुड़ता है कि हम कितना सरकारी खर्च कितना कम है हिंदुस्तान में। और हिंदुस्तान में ये आंकड़े ये बताते हैं कि जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस जैसे कहते हैं, अपने जेब से खर्च करते हैं स्वास्थ्य के लिए, उसका सत्तर प्रतिशत जो है वो दवाइयों पे खर्च करते हैं।
हम्म।
जो एक मुख्य कारण लोगों को स्वास्थ्य पर खर्च करने का दवाइयाँ होती हैं और वो दवाइयाँ मुहैया इसलिए नहीं करवाई जाती हैं सरकारी अस्पतालों में ताकि लोग दुकान से ख़रीदें, ताकि बाज़ार के रेट पे ख़रीदें, ताकि कंपनियों को फ़ायदा हो। तो ये तो एक सीधा सीधा साठ है, साठगांठ है दवा कंपनियों और सरकार सरकार के बीच में कि एक दिखावे के लिए एक छोटा सा स्कीम आपने खोल दिया या तीन हज़ार दुकान खोल लिए और बाकी बेतहाशा जितना मर्ज़ी आप मुनाफा कमा सकते हो दवाइयों की दुकानों से। और इस पर, इस स्कीम, ये दिखावे के स्कीम में भी एक मुख्य कारण अब अब ये लगता है कि भाजपा का प्रोपेगेंडा करना है, ना कि लोगों तक दवाएँ पहुंचाना है।
हमारे साथ इस विषय पर अपने विचार साझा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।